हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों, आज की ये खबर जो है बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ी खबर है। आरक्षण मुद्दे को लेकर के CM ने यानी CM bhupesh baghel ने PM नरेंद्र मोदी जी को एक पत्र लिखा है। और ये किस प्रकार का पत्र है? आरक्षण से संबंधित ये पत्र है, आरक्षण रोस्टर से संबंधित भी है और उस, इन मामलों से जो है PM को अवगत कराया गया है और साथ ही क्या बातें लिखी हुई है आगे इस वीडियो में हम देखेंगे। और ये अब सोचने वाली बात है कि क्या अब इस लेटर के माध्यम से आरक्षण का जो मुद्दा है, आरक्षण का जो मामला है, वो क्या क्लियर हो पाएगा, ये जो है एक विचारणीय बात है। आगे इस वीडियो में पूरी जानकारी देखेंगे उस लेटर के बारे में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह के लेटेस्ट अपडेट आपको लेटेस्ट टाइम पर मिलते रहते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार एक लेटर लिखा गया है मुख्यमंत्री श्री bhupesh baghel जी के द्वारा माननीय प्रधानमंत्री जी को। और इस लेटर में आप देख सकते हैं किस प्रकार की बातें लिखी हुई है। इसमें आरक्षण से संबंधित जो है मुद्दों का जिक्र किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्होंने लिखा हुआ है, आदरणीय छत्तीसगढ़ की कुल आबादी बत्तीस प्रतिशत अनुसूचित जनजाति, तेरह प्रतिशत अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग बयालीस प्रतिशत लोग शामिल हैं इस प्रकार से। और साथ ही उन्होंने चवालीस प्रतिशत भाग जो है वनों से आच्छादित है ये बताया है। और बड़ी जो है बड़ा भूभाग दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र से घिरा हुआ इत्यादि छत्तीसगढ़ के बारे में जिक्र किया है। उन्होंने ये बताया है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की दो हज़ार बारह की रिपोर्ट के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य में गरीबों की संख्या सर्वाधिक है, यानी कि चालीस प्रतिशत छत्तीसगढ़ की जनसंख्या लगभग गरीब है। और राज्य में अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों की सामाजिक, आर्थिक तथा शैक्षणिक दशा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों की तरह ही कमज़ोर है, ये बा, बात वहाँ पर बताया गया है। इन वर्गों में तीन, तीन चौथाई भाग कृषक, सीमांत एवं लघु कृषक तथा इनमें बड़ी संख्या खेतीहर मजदूर भी है। इस प्रकार छत्तीसगढ़ की जो आर्थिक विशेषताएं हैं, इस प्रकार की जो चीज़ें हैं उसको इसमें बताया है। साथ ही उन्होंने जो है इस प्रकार का भी जिक्र किया है कि दो हज़ार तेरह से अनुसूचित जातियों, जनजातियों अन्य पिछड़ा वर्ग के सदस्यों हेतु क्रमशः बारह, बत्तीस और चौदह प्रतिशत कुल अंठावन प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। और यहाँ पर देखेंगे कि उसको रिवाइज करके यहाँ पर संशोधित प्रतिशत क्रमशः तेरह, बत्तीस, सत्ताईस एवं चार प्रतिशत करने का निर्णय लिया गया है, ये बताया गया है। और यह विधेयक वर्तमान में महामहिम राज्यपाल के पास अनुमोदन के लिए लंबित है। सर्वोच्च न्यायालय की वैधानिक पीठ के द्वारा नवंबर दो हज़ार बाईस में ई डब्ल्यू एस वर्ग के, तो ये सभी बातें वहाँ बताई गई है। और इन सभी बातों को बताने, बताते हुए उन्होंने ये लिखा है कि दस प्रतिशत आरक्षण देने के निर्णय के वैध ठहराए जाने के जाने से आरक्षण की सीमा पचास प्रतिशत से बढ़ाने का मार्ग प्रशस्त भी हो चुका है। विगत माह में झारखंड, कर्नाटक विधानसभा के विभिन्न वर्गों हेतु आरक्षण का प्रतिशत पचास से अधिक करने का प्रस्ताव पारित किए गए हैं। यह उल्लेखनीय है कि जो तमिलनाडु राज्य है, जहां प्रति व्यक्ति आय छत्तीसगढ़ से बहुत अधिक है, वहां भी पूर्वोत्तर के तथा पूर्वोत्तर के अनेक राज्यों में जनजातीय एवं पिछड़ा वर्ग हेतु आरक्षण 50% की सीमा से अधिक है। इसका हवाला यहाँ पर दिया गया है। छत्तीसगढ़ राज्य की भी विशेष परिस्थितियों को दृष्टिगत रखते हुए संशोधित प्रावधान को संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल कराए जाने से आ, से ही वंचितों एवं वर्गों के लोगों को न्याय प्राप्त हो सकेगी। अनुरोध है कि इस हेतु सर्व संबंधितों को निर्देशित करने का कष्ट करें। तो यहाँ पर साफ तौर पर इस लेटर को प्रधानमंत्री जी को इस वजह से लिखा गया है ताकि छत्तीसगढ़ राज्य को विशेष परिस्थितियों को छत्तीसगढ़ राज्य के दृष्टिगत रखते हुए ये निवेदन किया गया है कि इसे छत्तीसगढ़ के जो है इसे संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल किए जाने को लेकर के, इस पत्र को लेकर के जो है निवेदन किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर कुल मिलाकर के इस पत्र का उद्देश्य है नौवीं अनुसूची में छत्तीसगढ़ को शामिल कराना और छत्तीसगढ़ की विशेष परिस्थितियों को देखते हुए ये अनुरोध किया गया है कि इस जो है इस संशोधित प्रावधान को छत्तीस संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल करें। इस प्रकार का निवेदन प्रधानमंत्री जी से किया गया है। तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि ये जो है लेटर लिखा गया है। अब देखने वाली ये बात होगी कि क्या रिप्लाई आता है प्रधानमंत्री जी की ओर से और किस प्रकार ये प्रक्रिया जो है आगे बढ़ती है। फिलहाल आप सभी को पता है कि CM bhupesh baghel जी के द्वारा प्रत्येक जो है जहाँ भी वो जाते हैं इस प्रकार की जो आरक्षण से संबंधित बात वो अभी फ़िलहाल यही कह रहे हैं कि उनके तरफ से हर चीज़ जो है किया गया है, हर प्रयास उनके द्वारा किया जा रहा है इस आरक्षण को का मुद्दा क्लियर करने के लिए। लेकिन राज्यपाल जी के द्वारा जो है बिल को रोक करके रखा गया, इस प्रकार की बातें उनके द्वारा जो है कही गई हैं। बाकी ये ये देखने वाली बात होगी कि इस जो है पत्र का क्या सकारात्मक पक्ष निकल करके सामने आता है और आगे क्या चीज़ें जो है चलती हैं आरक्षण को लेकर के। आगे के अपडेट के लिए जुड़े रहिएगा चैनल के साथ। आज का ये वीडियो अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।